हाई दोस्तों मेरा नॉभा का आज अज हम बने वाले टेकनीकल एनेसिस के अंदर बॉटम प्रैस पैटर्व कुछ इस तरीके पैटर्व होते है जो की शाटा को रीटरुके जाता है या फीर वहां से ज्यादा बढ़े नहीं देखी जाती तो वहां पर कुछ बड़े इंस्टिटिउशनल के जो है आखिए चार्ट में या स्टॉप प्राइज में बाइंड करते हैं और फिर यह जो चार्ट है वो बन जाते हैं और इस चार्ट बनने के बाद जो है बेस पॉर्मिशन कंप्लीट हो जाता ह और इस चार्ट जब बन जाता है उसके बाद प्राइस जोए धिरे-धिरे करके ऊपर जाना चालू करता है तो चलिए आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं यहां पर हम तीन प्राइस पैटन के बारे में बात करेंगे जो कि हेड और शोल्डर पैटन डबल बॉटम जैसे कि हमने एड और शोल्डर पैटन बताया था टॉप फॉर्मिंग पैटन में अगर आप उसे नहीं देखे हूं तो हमारे आई बटन में जाके देख सकते हैं जहां पर कि आपको पता चलेगा कि हैड और शोल्डर पैटन कैसे बनता है सेम यहां पर उसी का उल्टा हो ज चार्ट पे और उसके बाद हम जो है इसे खोजने का प्रयास करेंगे और उसके खोजने के बाद इस प्राइस पैटन बनने के बाद क्या प्राइस एक्शन हुआ यह प्राइस की धर की ओर गया उसके बारे में बात करेंगे और यहां पर यह भी बताएंगे इस चार्ट बन यहां पर जो एक लेफ्ट शोल्डर रहता है फिर एक हैड रहता है फिर एक राइट शोल्डर रहता है और यहां पर भी से एक लाइन ड्रॉ किया जाता है दो शोल्डर के बीच में और फिर जब भी यहां से प्राइस जो है उपर चलना चालू करता है तो यहां पर उस पैटन किसी भी स्टॉक साट में बनता है और इस उपर चान में ओडंग निकलना चालू करता है तो फिर बॉट्राइस एंगल के कोड़िक जानदा चालू कर देता है है और यहां पर एक बार आपके लिए गडिра my में यह लेट चूल्डर यह राइट चूल्डर और यह होगे आपका है तो चलिए अब हम इसे खोजने का प्रयास करते हैं 5050 के चार्ट में और इसके बनने के बाद क्या हुआ उसके भी बताने का बात करेंगे तो जैसा कि आप लोग यहां पर देख पारे होंगे 20 जून के आ और इसे अगर मैं इसे प्रोफेशनली ड्रॉव करके बताऊं ट्रेडिंग व्यू से तो उसे भी चलिए देखके बता लिए यहां पर आपको जो है पैटर्स में फिर से जाना पड़ेगा और यहां पर हैट एंड शोल्डर को पैटर्स को लेना पड़ेगा फिर यहां पर प्राइट चुल्डर को इसी तरीके से ड्रॉव करना पड़ेगा फिर राइट शोल्डर फिर उसके बाद आप देख सकते प्राइस पैटर्स को इसको पुछ अधर का सर्लास्ट में पकड़के यहां तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हुँए यहां से प्राइस पैटर जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हुए एक बार यहां पर फिर से बार जो इंवर्टेड हेड़न शोल्डर बनने का प्रयास हुआ है कुछ इस तरीके से आप जैसा देख पा रहोंगे और इसके बनने के बाद भी जो प्राइस है वो शार्प अप मूब दिखाया है चलिए और देख लेते हैं कनपोर्मेशन के लिए तो जैसा कि आप लोग देख पा रहोंगे 2013 में भी बना अगस्त के समय इंवर्टेड हेड और इसके बनने के बाद भी प्राइब जो शार्प अप मूब दिखाया है तो यहां पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया जो इंवर्टेड हेड एंड शोल्डर पैटर ने अपना इपेक्ट दिखाया है कुछ-कुछ बार जो है कई बाल जो आखरी का जो शोल्डर रहत है किसी भी स्टॉप के या किसी भी सिक्योटी के चार्ट में बन जाए और उसका कन्फोर्मेशन मिल जाए तो आपको वहां बाई साइड के ट्रेड लेना चाहिए और जब भी ऐसा आप करेंगे वहां पर एक छोड़ा सा स्टॉप लॉस लेना पड़ेगा तो आज के लिए बस इतने दोस्तों एती और एक्साइटिंग जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल दबंग एनलेस को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें धन्यवाद